हेलो फ्रेंड, आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बिच्छू बूटी के फ़ायदा बताने वाला हूं। बिच्छू बूटी अगर आप गांव में रहते हैं तो गांव में भी बहुत आसानी से आपको देखने को मिल जाते हैं, शहर में रहते हैं तो शहरों पे भी मिल जाते हैं, सड़कों के किनारे पे लगे होते हैं, कहीं से भी रहते हो, किसी भी राज्य से रहते हो, बिलोंग करते हो, ये पौधा आप कभी ना कभी ज़रूर देखे होंगे। और देखे नहीं है तो मेरे वीडियो को देख लीजिए, पहचान लीजिए, भविष्य में इस पौधे की आपको ज़रूरत पड़ सकती है। वैसे आप मेरे वीडियो के टाइटल और थंबनेल देख ही चुके हैं तो बताने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप वीडियो को यहीं पे स्किप करते हैं तो बाद में चल कर के आपको भारी नुकसान होगा। जब भी आपको बिच्छू डंक मारेंगे तो काफ़ी आपको पछतावा होना पड़ेगा, क्योंकि बिच्छू एक ऐसा जहरीला जीव है जो कभी भी किसी को डंक मार सकती है, भगवान न करे आपको काटे या डंक मारे। लेकिन अगर आपको भविष्य में डंक मार लेते हैं, काट लेते हैं, तो वीडियो में बताया गया पौधे से उपचार कर सकते हैं, तुरंत जहर के उतारने का काम करता है। देखिए सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, अपने चैनल में मैं बहुत सारे वीडियो बना चुका हूँ बिच्छू की जहर उतारने के लिए, जिसमें आप में से बहुत सारे लोगों को अच्छे अच्छे रिस्पॉन्स मिलते हैं कि सर हमने आप जो उपाय बताया बिच्छू की जहर उतारने के लिए अच्छी अच्छी तरह से काम करते हैं, तुरंत बिच्छू की जहर पाँच से दस मिनट के भीतर में उतर गए। तो एक और ही यही दवा है, नोट करके रख लीजिए, इसे बिच्छू बूटी के नाम से जानते हैं, इसे बघनखा भी बोलते हैं, वृश्चिका वृश्चिका के नाम से भी जानते हैं। हो सकता है इसे आपके यहाँ दूसरे नाम से जाना जाता हो, आपके यहाँ इसे किस नाम से जाना जाता है पौधे को पहचान लीजिए और कमेंट बॉक्स में इस पौधे को आपके यहाँ किस नाम से जाना जाता है हमें ज़रूर बताना। और हाँ, अपना स्टेट ज़रूर लिख देना, यानी अपना राज्य ज़रूर लिख देना। तो किस तरह से बिच्छू मारने पर इसका प्रयोग करते हैं थोड़ा सुन लीजिए, या किसी एक छोटा सा पेन कॉपी में नोट करके रख ले, कभी भी काम आएंगे। और दोस्तों आप सभी को पता है हम जो उपाय बताते हैं हंड्रेड परसेंट काम करते हैं, और क्योंकि हम काफ़ी लंबे समय से आयुर्वेद से जुड़े हुए हैं, हम बहुत सी चीज़ों को प्रैक्टिकल भी कराते हैं। तो दोस्तों इसके जड़ को लाना होता है, ठीक है, अगर किसी को बिच्छू डंक मार लिए हैं, काट लिए हैं, तो इसके जड़ को लाना होता है और इसके जड़ को लाने के बाद पीस लेना होता है, पत्थर से पीसना है। पीसने के बाद इसका पेस्ट को बिच्छू जहाँ पे मारे हैं, डंक काट दिए हैं, वहाँ पे इसका पेस्ट लगा दीजिए, ऊपर से कपड़े बांध दीजिए और आधे घंटे तक बंधे ही रहने देना। आधा घंटा के भीतर में आप देखेंगे बिल्कुल ही बिच्छू की जहर उतर जाते हैं, क्योंकि दोस्तों नाम से स्पष्ट है इस जड़ी को बिच्छू जड़ी के नाम से जानते हैं, क्योंकि इसे बिच्छू जड़ी इसलिए बोलते हैं क्योंकि बिच्छू का सबसे बेस्ट काट दवा है। तो पहला इसका आप जो है किसके प्रयोग कर सकते हैं, जड़ का। दूसरा, अगर किसी को ये डर लगता है कि बार बार हमें बिच्छू, देखिए किसान लोगों को सबसे ज़्यादा खतरा रहता है जो कि खेत में काम करते हैं, ऐसे लोगों को सबसे ज़्यादा खतरा रहता है जो कि बाहर में रहते हैं, पुलिस फोर्स वाले लोगों को भी, जैसे आर्मी वाले भाइयों लोगों को भी सबसे ज़्यादा खतरा बना रहता है। बहुत से लोगों को, अब ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि इन्हीं लोगों को खतरा, बहुत से लोगों को रहता है। तो क्या करें, जो बिच्छू के ये बिच्छू पौधा का जो फल होता है इसे आपको दोस्तों ताबीज़ में भर करके पहन लेना है। कभी भी आपको बिच्छू डंक मारते हैं, जब तक ये ताबीज़ में, चांदी के ताबीज़ में या जो भी ताबीज़ आपको मिले उसमें भर करके इसे पहन लेना, कभी भी बिच्छू के जहर नहीं चढ़ेंगे। तो सबसे बेस्ट ये तरीका है बिच्छू के जहर से छुटकारा पाने का। तो ये थे छोटे से टोटके भी और ये थे छोटे से घरेलू नुस्खे। तो दोस्तों हमारे वीडियो आपको कैसे लगे हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद।